नमस्कार, मैं हूं अर्णिमा द्विवेदी। Sushant Singh Rajput की मौत के बाद से ही ये जो ड्रग्स का शिकंजा Bollywood में अब तक अपनी पैठ जमाए हुए था, उसके ऊपर narcotics Control Bureau यानी NCB का डंडा लगातार चल रहा है। जिस तरीके से NCB इन्वॉल्व होती नज़र आ रही है इस ड्रग्स के मामले में, जिस तरीके से NCB कड़ा रुख अख्तियार करती हुई नज़र आ रही है इस ड्रग्स के मामले में, उससे तो यही नज़र आ रहा है कि Bollywood में अब तक ये जो ड्रग्स का जाल बिछा हुआ था वो पूरी तरीके से सफाई की तरफ रुख कर रहा है। लेकिन इस सफाई में जितने बड़े नाम सामने आ रहे हैं, जितने सेलेब्स के नाम सामने आ रहे हैं, उसके बाद कहीं ना कहीं ये जो बड़े-बड़े सेलिब्रिटी नेम्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में फंसते हुए नज़र आ रहे हैं। जहां एक तरफ Arjun Rampal का हाल ही में नाम सामने आया, Arjun Rampal की गर्लफ्रेंड के भाई को NCB ने गिरफ्तार किया। इसके साथ ही साथ जो फिल्म प्रोड्यूसर्स हैं बड़े-बड़े, बड़ी-बड़ी एक्ट्रेसेस हैं, तो ये सब नाम जो सामने आए हैं वो कहीं ना कहीं Bollywood इंडस्ट्री की इमेज को काफ़ी ज़्यादा ख़राब करते हुए नज़र आ रहे हैं। अब अगर बात करें कि हाल फिलहाल में जो कार्रवाई की है NCB ने, उसमें Arjun Rampal के घर पर छापा मारा गया। उस छापे में उनके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को सीज किया गया। हालांकि ड्रग्स नहीं बरामद कर पाए हैं, इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है कि कोई ड्रग्स बरामद हुई हो Arjun Rampal के घर से, पर NCB का यही कहना है कि किसी तरीके की टिप ऑफ मिली थी जिसके बाद कुछ जगहों पर छापे ज़रूर मारे गए हैं। अब इस सब मामले में कहीं ना कहीं Maharashtra की सरकार भी इन्वॉल्व होती नज़र आ रही है। तो फिलहाल तो महाराष्ट्र सरकार के एक जाने माने नेता ने ये बयान दिया है कि जिस तरीके से Bollywood को घसीटा जा रहा है, जिस तरीके से पूरे Bollywood को बदनाम किया जा रहा है, वो सही नहीं है। क्योंकि अगर कुछ लोग इस इंडस्ट्री में ड्रग्स लेते हैं या ड्रग्स में पेडलिंग में जो है वो इन्वॉल्व हैं, उससे पूरी Bollywood को आ, सामने ले आना कि ये यहाँ पर ड्रग्स का धंधा होता है, ये काफ़ी गलत है। ये Bollywood की इमेज के लिए भी काफ़ी गलत है और आप किसी एक इंसान की सज़ा पूरी एक इंडस्ट्री को नहीं दे सकते हैं। तो इस तरीके के बयान भी महाराष्ट्र सरकार की तरफ से आ रहे हैं। वहीं कहीं ना कहीं लगातार शिकंजा कस रहा है NCB का Bollywood की सेलिब्रिटीज़ के ऊपर। अगर एक्ट्रेसेस की बात करें तो Deepika Padukone, श्रद्धा श्रद्धा कपूर, आपके सारा अली खान, इस तरीके के जितने भी नाम हैं वो सामने आए थे ड्रग पेडलिंग में। वहीं Sushant Singh Rajput का खुद का नाम भी उठ गया था उनकी मौत के बाद कि Sushant Singh Rajput भी ड्रग्स लिया करते थे और कहीं ना कहीं इनकी मौत की वजह इससे जुड़ी हुई है। तो Sushant Singh Rajput की जो र्यूमर्ड गर्लफ्रेंड थी, जिस तरीके से उनके गर्लफ्रेंड बोला जाता था रिया चक्रवर्ती को, उनको हिरासत में भी रखा गया कुछ दिनों तक, उनसे लगातार पूछताछ हुई, कई ड्रग पेडलर्स के नाम सामने आए। रिया चक्रवर्ती के भाई शोविक चक्रवर्ती अभी भी NCB की हिरासत में है। तो इस तरीके के कई नाम Bollywood इंडस्ट्री के सामने आए थे। वहीं जाने माने प्रोड्यूसर नाडियावाला के ऊपर भी, Firoz Nadia wala के घर पर भी छापा मारा गया, उनकी पत्नी को गिरफ्तार कर लिया गया। तो Arjun Rampal भी इस केस में फंसते नजर आ रहे हैं। कई बड़े दिग्गज एक्टर ऐसे हैं जिनका नाम इस केस में सामने आया है और जिस तरीके से ये नाम सामने आ रहे हैं उसके बाद NCB लगातार कड़ाई करती नजर आ रही है, लगातार कड़ा रुख अख्तियार करती नजर आ रही है। और इसके साथ ही साथ अब जो माहौल बन रहा है उसमें कहीं ना कहीं सरकार का इन्वॉल्वमेंट भी हो रहा है, क्योंकि अब सरकार की तरफ से अगर इस तरीके के बयान आते हैं कि Bollywood इंडस्ट्री में जो हो रहा है वो कुछ लोग कर रहे हैं, उससे पूरी इंडस्ट्री को बदनाम करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं जो है वो बड़ी बात निकल के आ रही है कि अब इसमें सरकार यानी राजनीतिक एंगल भी आ रहा है। तो ये जो चीज़ें चल रही हैं फ़िलहाल तो Sushant Singh Rajput की मौत के बाद से ड्रग एंगल लेकर के, वो ये चीज़ साफ दिखा रही है, साफ दर्शा रही है कि कहीं ना कहीं NCB अब किसी भी तरीके की ढिलाई नहीं बरतना चाहती है, किसी भी तरीके से लीनिएंट नहीं होना चाहती है। और जितना भी ये ड्रग्स का कारोबार फैला हुआ है, जितना भी ये ड्रग्स का जाल Bollywood में फैला हुआ है, उसका सफाया निश्चित तौर पर करना चाह रही है NCB जल्द से जल्द।